श्री गणेशाय नमः। श्री जानकी वल्लभो विजयते। श्री Ramcharitmanas Balkaand मास परायण दूसरा विश्राम। सती समुझी रघुबीर सुप्रभाव भय बस शिव सन किन दुराऊ, कछु न परीक्षा लीन गोसाई, कीन प्रणाम तुम्हारी नाई।
सती जी ने श्री रघुनाथ जी के प्रभाव को समझकर डर के मारे शिव जी से छिपाव किया और कहा, हे स्वामी, मैंने कुछ भी परीक्षा नहीं ली, आपकी ही तरह प्रणाम किया।
जो तुम कहा सो मृषा न होई, मोरे मन प्रतीति अति सोई। तब शंकर देखो धरि ध्याना, सती जो कीन चरित सब जाना।
आपने जो कुछ कहा वह झूठ नहीं हो सकता, मेरे मन में यह बड़ा विश्वास है। तब शिव जी ने ध्यान करके देखा और सती जी ने जो चरित्र किया था वह सब जान लिया।
बहुरी राम माया ही सिरुनावा, पेरी सीतहि जेहि झुट कहावा। हरि इच्छा भावी बलवाना, हृदय विचारत शंभु सुजाना।
फिर श्री राम जी की माया को सिर नवाया, जिसने प्रेरणा करके सती के मुंह से भी झूठ कहला दिया। सुजान शिव जी ने मन में विचार किया कि हरि की इच्छा रूपी भावी प्रबल है।
सती कीन सीता कर वेशा, सिर उर भयो विषाद विशेषा। जो अब करऊं सती सन प्रीति, मिटे भगति पथु होई अनीति।
सती जी ने सीता जी का वेश धारण किया। यह जानकर शिव जी के हृदय में बड़ा विषाद हुआ। उन्होंने सोचा, यदि मैं अब सती से प्रीति करता हूँ तो भक्ति मार्ग लुप्त हो जाता है और बड़ा अन्याय होता है।
परम पुनीत न जाई तजी, किए प्रेम बड़ पाप। प्रगति न कहत महेशु कछु, हृदय अधिक संतापु। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवउ दशरथ अजिर बिहारी।
सती परम पवित्र है, इसलिए उन्हें छोड़ते भी नहीं बनता और प्रेम करने में भी बड़ा पाप है। प्रकट करके महादेव जी कुछ भी नहीं कहते, परंतु उनके हृदय में बड़ा संताप है।
तब शंकर प्रभु पद सिरुनावा, सुमिरत राम हृदय अस भावा। एह तन सीतहि भेट मोहि नाही, शिव संकल्पु कीन मन माही।
तब शिवजी ने प्रभु श्री रामचंद्र जी के चरण कमलों में सिर नवाया और श्री राम जी का स्मरण करते ही उनके मन में यह आया कि सती के इस शरीर से मेरी भेंट नहीं हो सकती और शिव जी ने अपने मन में यह संकल्प कर लिया।
अस विचारि शंकर मत धीरा, चले भवन सुमिरत रघुबीरा। चलत गगन भय गिरा सुहाई, जय महेश भली भगति दृढ़ाई।
स्थिर बुद्धि शंकर जी ऐसा विचार कर श्री रघुनाथ जी का स्मरण करते हुए अपने घर को चले। चलते समय सुंदर आकाशवाणी हुई कि हे महेश, आपकी जय हो, आपने भक्ति की इच्छा दृढ़ता की है, अच्छी दृढ़ता की है।
असपन असपन तुम बिनु करई को आना, राम भगत समरथ भगवाना। सुनि नभ गिरा सती उर सोचा, पूछा सिवई समेत सकोचा।
आपको छोड़कर दूसरा कौन ऐसी प्रतिज्ञा कर सकता है? आप श्री रामचंद्र जी के भक्त हैं, समर्थ हैं और भगवान हैं। इस आकाशवाणी को सुनकर सती जी के मन में चिंता हुई और उन्होंने सकुचाते हुए शिव जी से पूछा,
कीन कवन पन कहूँ कृपाला, सत्य धाम प्रभु दीन दयाला। जदपि सती पूछा बहु भांति, तदपि न करऊँ त्रिपुर आराती।
हे कृपालु, कहिए आपने कौन सी प्रतिज्ञा की है? हे प्रभु, आपके सत्य के धाम और दीन दयालु हैं। यद्यपि सत, सती जी ने बहुत प्रकार से पूछा, परंतु त्रिपुरारी शिव जी ने कुछ न कहा।
सति हृदय अनुमान किए, सब जाने सर्वज्ञ। कीन कपटु मैं शंभुसन, नारी सहज जड़ अज्ञ। जलुपय सरिस बिकाई, देखूं प्रीति की रीति भली। बिलग होई रसुजाई, कपटु खटाई परत पुनी। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवउ दशरथ अजिर बिहारी।
सती जी ने हृदय में अनुमान किया कि सर्वज्ञ शिव जी सब जान गए। मैंने शिव जी से कपट किया। स्त्री स्वभाव से ही मूर्ख और बेसमझ होती है। प्रीति की सुंदर रीति देखिए कि जल भी दूध के समान भाव बिकता है, परंतु फिर कपट रूपी खटाई पड़ते ही पानी अलग हो जाता है, दूध फट जाता है और स्वाद यानी कि प्रेम जाता रहता है।
हृदय सोचु समुझत निज करनी, चिंता अमित जाई नहीं बरनी। कृपा सिंधु शिव परम अगाधा, प्रकट न कयो मोर अपराधा।
अपनी करनी को याद करके सती जी के हृदय में इतना सोच है और इतना अपार चिंता है कि जिसका वर्णन नहीं किया जा सकता। उन्होंने समझ लिया कि शिव जी कृपा के परम अथाह सागर हैं। इससे प्रकट में उन्होंने मेरा अपराध नहीं कहा।
शंकर रूक अवलोकी भवानी प्रभु मोहि तजो हृदय अकुलानी। निज अग समुझि न कछु कही जाई तपै अवा इव उर अधिकाई।
शिव जी का रूप देखकर सती सती जी ने जान लिया कि स्वामी ने मेरा त्याग कर दिया और वे हृदय में व्याकुल हो उठी। अपना पाप समझकर कुछ कहते नहीं बनता, परंतु हृदय भीतर ही भीतर कुम्हार के आव के समान अत्यंत जलने लगा।
सीतई ससोच जानी वृषकेतु कही कथा सुद सुंदर सुख हेतु बरनत पंथ विविध इतिहासा विश्वनाथ पहुँचे कैलासा।
वृषकेतु शिवजी ने सती को चिंता युक्त जानकर उन्हें सुख देने के लिए सुंदर कथाएँ कही। इस प्रकार मार्ग में विविध प्रकार के इतिहासों को कहते हुए विश्वनाथ कैलाश जा पहुँचे।
तै पुनि शंभु समुझी पन आपन बैठे बट तर करी कमलासन। शंकर सहज स्वरूप संभारा लागी समाधि अखंड अपारा।
वहाँ फिर शिवजी अपनी प्रतिज्ञा को याद करके बड़ के पेड़ के नीचे पद्मा आसन लगाकर बैठ गए। शिवजी ने अपना स्वाभाविक रूप संभाला, उनकी अखंड और अपार समाधि लग गई।
सती बसही कैलास तब अधिक सोचु मन माही। मरमु न को जान कछु जुग सम दिवस सिराही। मंगल भवन अमंगल हारी द्रवउ दशरथ अजिर बिहारी।
तब सती जी कैलाश पर रहने लगी। उनके मन में बड़ा दुख था। इस रहस्य को कोई कुछ भी नहीं जानता था। उनका एक एक दिन युग के समान बीत रहा था।
निज नव सोचु सती उर बारा कब जय हूँ दुख सागर पारा। मैं जो कीन रघुपति अपमाना पुनि पति बचनु मृषा करी जाना।
सती जी के हृदय में नित्य नया और भारी सोच हो रहा था कि मैं इस दुख समुद्र के पार कब जाऊँगी। मैंने जो श्री रघुनाथ जी का अपमान किया और फिर पति के वचनों को झूठ जाना,
सो फलु मोहि विधाता दीना जो कछु उचित रहा सोई लीना कीना। अब विधि अस बूझे नहीं तो ही शंकर विमुख जी आवसी मोही।
उसका फल विधाता ने मुझको दिया, जो उचित था वह किया। परंतु हे विधाता, अब तुझे यह उचित नहीं है जो शंकर से विमुख होने पर भी मुझे जिला रहा है।
कही ना जाई कछु हृदय गलानी, मन महु राम ही सुमिर सयानी। जो प्रभु दीन दयालु कहावा, आरती हरन वेद जसु गावा।
सती जी के हृदय की गलानी कुछ कही नहीं जाती। बुद्धिमती सती जी ने मन में श्री रामचंद्र जी का स्मरण किया और कहा, हे प्रभु, यदि आप दीन दयालु कहलाते हैं और वेदों ने आपका यह यश गाया है कि आप दुख को हरने वाले हैं,
तो मैं विनय करऊं कर जोरी, छूटऊं बेगी देह यह मोरी। जो मोरे शिव चरण सनेहू, मन क्रम वचन सत्य व्रत वेहू।
तो मैं हाथ जोड़कर विनती करती हूँ कि मेरी यह देह जल्दी टूट जाए। यदि मेरा शिव जी के चरणों में प्रेम है और मेरा यह प्रेम व्रत, मन, वचन और कर्म से सत्य है,
तो सब दर्शी सुने प्रभु, करऊं सो बेगी उपाई। होई मरमु जेहि बिनहि श्रम, दुसै विपत्ति बिहाई। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवउ सो दशरथ अजिर बिहारी।
तो हे सर्वदर्शी प्रभु, सुनिए और शीघ्र यह उपाय कीजिए जिससे मेरा मरण हो और बिना ही परिश्रम यह ऐसे विपत्ति दूर हो जाए।
जय सिया राम।
जय सिया राम।